नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल क्रिकेट में। दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Reet 2022 के ऊपर, क्योंकि आप सबके द्वारा एक प्रश्न पूछा जा रहा था कि हमें तैयारी किसकी करनी चाहिए, क्या एक नई Reet हो सकती है मई के अंदर, तो इन्हीं सब के ऊपर हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, तो पूरे डाउट आपके समाप्त कर दिए जाएंगे। ये वीडियो आप लगभग बारह तेरह पंद्रह मिनट का वीडियो होगा, आप कंप्लीट देखेंगे तो समझ जाएंगे, है ना, इस चीज़ के अंदर कितनी सच्चाई है। क्योंकि मुझे लग रहा है, पर्सनल लग रहा है कि नई Reet की घोषणा जिस प्रकार 2019 में मुख्यमंत्री जी ने नई जो फ़र्स्ट ग्रेड 3000 की भी बात की थी, जो अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है ना, अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है, इसको आप और अच्छी तरीके से भी समझ सकते हैं कि सितंबर के बाद शायद हर वीक के अंदर बोला जा रहा है कि आपकी फ़र्स्ट ग्रेड आ रही है, सेकंड ग्रेड आ रही है ना, और किसके द्वारा बोला जा रहा है, यूट्यूबर्स के द्वारा नहीं है ना, खुद मुख्यमंत्री जी या फिर शिक्षा मंत्री जी के द्वारा बार बार बोला जा रहा है। और इससे भी बड़ी बात कौन सी है, थर्ड ग्रेड की आप मान सकते हैं, जिसकी एग्ज़ाम 26 सितंबर को हुई थी, तो उनको पता है कि 26 सितंबर के बाद, है ना, 26 सितंबर के बाद उन्होंने Reet का रिजल्ट निकाल दिया, लेकिन जो थर्ड ग्रेड की विज्ञप्ति है, जो विज्ञापन आना है, उसका अभी तक कहीं अता पता नहीं है। तो जिनसे तीन महीने के अंदर जो काम इनको पता है, जिनने इन्होंने तीन साल वो निकाल दिए, उसका विज्ञापन इनसे जारी नहीं हो रहा है, तो वो क्या तीन महीने के अंदर एग्जाम करवा देंगे? आप सोच कर देखो कहाँ तक आपको मतलब ये डाउट होना ही नहीं चाहिए कि आपको Reet की तैयारी करनी है या इस फर्स्ट या सेकंड ग्रेड की, लेकिन फिर भी इस वीडियो के अंदर आप पूरा लास्ट तक देखेंगे तो समझ जाएंगे। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले ये चीज़ आप समझ सकते हैं, मेरा कोर्स चल रहा है सेकंड ग्रेड मैथ का, है ना, क्योंकि मैं मैथ से हूँ, मैथ से बहुत अच्छा और बहुत शानदार तरीके से लगभग साठ सत्तर बच्चे वो हमसे जुड़े हुए हैं, है ना। तो इसकी फ़ीस कितनी है, सैंतीस सौ रुपये कंप्लीट स्कूल सिलेबस कोर्स, जिसमें आपको कंप्लीट आठ बुक, ओल्ड बुक, है ना, ओल्ड बुक प्लस आपको टेस्ट जो सीरीज़ हमारी चल रही है उसके बारे में हम बात करेंगे, जिसमें तो आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे, है ना, जो हमने पूरा शेड्यूल डाल रखा है, टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल मिलेगा, वहाँ पे पूरा शेड्यूल डाल रखा है, उसमें आपको old book plus N C E R T plus other question, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने जिसने टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखी है उसको पता है। ठीक है, इसमें आपको जो कोर्स की फ़ीस है, इसमें आपको आठ बुक प्लस में एस आर सैनी, है ना, एस आर सैनी के कुछ क्वेश्चन हम हर टॉपिक में कर रहे हैं, तो कंप्लीट इसमें से बाहर जो अस्सी क्वेश्चन आते हैं आपके, साठ परसेंट मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ आपको साठ परसेंट हमारे कोर्स में मिल जाएंगे, बाकायदा मिल जाएंगे, हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगे सेकंड ग्रेड के अंदर। फिर भी मान लीजिए आप पूरा कोर्स है वो नहीं ज्वाइन कर सकते क्योंकि आपने किसी कोचिंग से कोर्स है वो ज्वाइन कर रखा है, आपके अलजेब्रा टॉपिक में अगर अलजेब्रा के किसी टॉपिक के अंदर कोई डाउट है तो आप ये अलजेब्रा बुक है वो ज्वाइन कर सकते हैं। ये इसकी प्राइस है वो सात सौ रुपये, इसमें भी अभी तीन दिन है वो दस परसेंट का डिस्काउंट वो चल रहा है। ठीक है, आपने पढ़ ली मैट्रिक्स बुक है ना, तो सभी क्या पढ़ाते हैं, सिर्फ मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट, है ना, मैट्रिक्स और सारणिक पढ़ाते हैं, कोई केंद्रीय प्रवृत्ति के माप कोई नहीं पढ़ाता, जिसके अंदर मान लीजिए चार प्रश्न पूछे जाते हैं और बहुत ईजी है ना, बहुत ईजी है, लेकिन बहुत ही ऐसी कम कोचिंगें हैं बहुत कम कोचिंग है जिनमें अंदर ये टॉपिक है वो करवाया जाता है। इसके अलावा प्रायिकता कैसे रान काटी जाती है सबको पता है ना, प्रायिकता को कोई अच्छे ढंग से नहीं करवाता, तो आपको ये मिल जाएगा इसमें, ठीक है। तो अगर आपको अलजेब्रा बुक लेनी है तो सात सौ रुपये फीस है, ठीक है। दोनों बुक लेनी है साथ में तो बारह सौ रुपये फीस है। इन सब का दस परसेंट डिस्काउंट आप देखकर ले सकते हैं, कब तक, दो जनवरी तक, ठीक है। और तीसरी बुक हमारी त्रिकोणमिति वाली चल रही है जो कंप्लीट हो जाएगी तीन से चार दिन के अंदर, जिसके टोटल बारह वीडियो मैंने डाल दिए हैं और हर डेली का एक वीडियो मिलता है ग्यारह बजे से बारह बजे के बीच, ठीक है। तो तीनों बुक अगर किसी को लेनी है तो सोलह सौ रुपये फीस है और इसका दस परसेंट ऑफ आपको तीन दिन के लिए मिल जाएगा। और उसके आगे आप कोर्स कंटिन्यू रखते हैं तो साढ़े चार सौ रुपये फीस के अंदर आपको आगे वाली बुक वो मिलती जाएंगे, ठीक है। आगे इसके बाद टोटल पाँच बुक और आनी है, ठीक है। अब बात करते हैं टेस्ट सीरीज़ की, तो हमारा हर संडे को टेस्ट होता है, दो टेस्ट हो चुके हैं, तीसरा दो जनवरी को होगा। तो टेस्ट सीरीज़ में आपके पास दो ऑप्शन है, एक तो सिर्फ PDF के अंदर टेस्ट है और उसका आंसर आपको दे दिया जाएगा, सात सौ रुपये फीस है, ठीक है। और एक PDF के अंदर टेस्ट है, साथ में डिस्क्रिप्टिव सॉल्यूशन मतलब शॉर्ट ट्रिक किस प्रकार ऑप्शन से निकाल सकते हैं, किस प्रकार आप आंसर वो निकलेगा, उसकी फीस है एक हज़ार, जिसके अंदर दस परसेंट का डिस्काउंट आपके लिए अभी है ही चल रहा है दो जनवरी तक। अगर किसी को ज्वाइन करना है तो कर सकता है। और पूरा कोर्स ले रहा है उसके लिए ऑफर क्या है, चार हज़ार के अंदर उसको एक तो क्या मिल जाएगी, पूरा सिलेबस मिल जाएगा, आठों बुक मिल जाएंगे, साथ के अंदर PDF टेस्ट और डिस्क्रिप्टिव सॉल्यूशन, ये टेस्ट सीरीज़ की उसको मिल जाएगी, ठीक है। चार हज़ार रुपये की फ़ीस के अंदर आप ले सकते हैं दो जनवरी तक। और अब आप कहेंगे कि सर कॉलेज वाला कहाँ करेंगे हम, है ना, आप कहेंगे टीचिंग मेथड कहाँ करेंगे, तो टीचिंग मेथड आपको यूट्यूब के ऊपर मिल जाएगी, कंप्लीट मिल जाएगी। अभी आपकी एग्जाम बहुत दूर है, तब तक आपको टेंथ वाला सिलेबस मैं पूरा यूट्यूब के ऊपर करवा दूंगा, आपको पूरे टीचिंग मेथड यूट्यूब के अंदर करवा दूंगा, बहुत शानदार करवा दूंगा ना। ऐसा नहीं है कि मैं आपको बोल दूँ, हाँ मैं अभी बोल दूँ कि टीचिंग मेथड हम कर लेंगे और फिर दो दिन वीडियो डाल के तीसरे दिन बोल दूँ नहीं आपको लेना है तो दो सौ रुपये दीजिए, क्योंकि बहुत कर रहे हैं ना, बहुत कर रहे हैं। किसी ने बोला कि मैं सेकंड ग्रेड मैथ है वो पूरा फ्री करवा दूंगा, तीन वीडियो डाले, दो टॉपिक डाले और फिर फीस कर ली हज़ार ग्यारह सौ बारह सौ रुपये, और अभी आप फीस दो तो आप नोट्स वो ले लेना, है ना, वरना नहीं लेना। तो ये नहीं होगा। मैंने आपको बोला है टेंथ तक का कंप्लीट सिलेबस जो दस क्वेश्चन आते हैं वो आपको फ्री यूट्यूब के ऊपर मिलेंगे। आपको बीस परसेंट आते हैं टीचिंग मेथड के, वो आपको कंप्लीट कहाँ मिलेंगे, यूट्यूब के ऊपर मिलेंगे, ठीक है। लेकिन ये कोर्स आपको लेना पड़ेगा, है ना, अगर आपकी इच्छा तो लेना है ना, वरना नहीं है ना। आपके ये ज़बरदस्ती नहीं है कि आपको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि सिलेक्शन खुद के पढ़ने से होगा, ना मेरे पढ़ाने से होगा और ना किसी दूसरी कोचिंग में पढ़ने से होगा। आपका सिलेक्शन आप खुद पढ़ेंगे तभी होगा, लेकिन साथ में मैटर आपको अच्छा चाहिए। Reet के अंदर धोखा यही हुआ है ना, काफ़ी विद्यार्थियों ने उत्कर्ष जैसी बड़ी नाम वाली कोचिंग को ज्वाइन किया, लेकिन साइंस के अंदर कितने क्वेश्चन है ये आपको पता है, ये सबको पता है, ठीक है। तो अनाप शनाप पढ़ने की बजाय मैं साफ साफ बोलता हूँ कि आप इतना ज़्यादा पढ़ते हैं उसमें से आपके काम का इतना ही होता है, तो आप इतना ज़्यादा पढ़ने की बजाय इस इतने को आप दस बार पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन ज़्यादा होगा बजाय इतने ज़्यादा के, ठीक है। आपको पीएचडी नहीं करनी है, अभी आपका मकसद होना चाहिए कि किसी भी प्रकार जो आपका बेउपसर्ग है उसको उठाए ना, बेरोजगार से रोजगार बने, है ना। रोज़गार आपको मिलेंगे तो ज़रूर आप रोज़गार फैलाएंगे, है ना, ठीक है। तो ये आपको समझना है, ठीक है। तो मिलते हैं, ये आपको पता ही है, आप पूरा मैंने आपको समझा दिया है, ओके।
अब बात करते हैं दोस्तों Reet की, है ना। New Reet जो मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की है कि लगभग बीस हज़ार पदों के ऊपर हम नई Reet की एग्ज़ाम वो कराएंगे और एग्ज़ाम की डेट भी उन्होंने साथ ही घोषणा वो कर दी चौदह या पंद्रह मई को। तो आप अब देखेंगे तो आज से लगभग साढ़े चार महीने बाद क्या है, नई Reet की क्या है, एग्ज़ाम है। तो ऐसा इसको देखने से ही आपको लग रहा है कि राजस्थान में तो ऐसा असंभव चीज़ है ना, असंभव है, हो ही नहीं सकता, क्योंकि लास्ट दो या तीन महीने से तो आपकी फ़र्स्ट ग्रेड की वैकेंसी है वो उन्होंने मतलब सब कुछ कर लिया, लेकिन वो विज्ञप्ति वो जारी नहीं हो रही है, ना सेकंड ग्रेड की विज्ञप्ति वो जारी हो रही है दस हज़ार पदों पे। और ऐसा ही नहीं, Reet तो इन्होंने पिछले तीन साल से Reet के पीछे पड़े हैं और जिसकी एग्ज़ाम हो गई छब्बीस सितंबर को, जिसका रिजल्ट इन्होंने निकाल दिया मात्र तीस से पैंतीस दिन के अंदर, उसके भी बीत गए लगभग डेढ़ महीने, है ना। डेढ़ महीने में इनके जो थर्ड ग्रेड का विज्ञापन है, जिसका अब नाम सिर्फ टीचर कर दिया गया है, उसका विज्ञापन इनसे जारी नहीं हुआ है, तो वो क्या खाक करवा देंगे साढ़े चार महीने के अंदर एग्जाम। यही सोचो आप। तो आपके मन में ये तो डाउट होना ही नहीं चाहिए कि मैं Reet की तैयारी करूँ या फिर फ़र्स्ट ग्रेड की करूँ या फिर सेकंड ग्रेड की करूँ। अगर आपने, हाँ, इतना डाउट हो सकता था कि मैं फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी करूँ या फिर सेकंड ग्रेड की, लेकिन ये डाउट भी आपका दूर होना चाहिए, हो जाना चाहिए था। छब्बीस सितंबर के बाद आपने लगभग तीन साढ़े तीन महीने वो निकाल दिए हैं, तो तीन महीने के अंदर आपको ये डाउट तो दूर कर लेना चाहिए कि मेरे को फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी करनी है या फिर मेरे को सेकंड ग्रेड की तैयारी करनी है। आपको Reet के अंदर तो उलझना है ही नहीं, है ना। साढ़े चार महीने के अंदर एग्जाम हो ही नहीं सकती। अब कारण बताता हूँ, एक तो ये टाइम ही बहुत कम है, है ना, और एक क्या है, अभी तक 2021 की भर्ती वो कंप्लीट नहीं हुई है, है ना, क्योंकि अभी तक तो ना तो क्या है उसका विज्ञापन आया। अब विज्ञापन मान लीजिए हो सकता है कि जनवरी फर्स्ट वीक में आ जाए, पहले दिसंबर में शुरू में आना था, फिर दिसंबर लास्ट वीक और अभी जनवरी फर्स्ट वीक आप सुन रहे हैं ना, आ जाए तब भरोसा है, ठीक है। तो इकतीस हज़ार का विज्ञापन आएगा पहले, ठीक है। मान लीजिए अभी तक सीट है वो नहीं बढ़ाई है, लेकिन अब देखने से लग रहा है कि शायद ही सीट बढ़े, तो इकतीस हज़ार भर्ती का विज्ञापन आएगा, लगभग एक महीने का फॉर्म का टाइम है वो दिया जाएगा, कम से कम एक महीने का फॉर्म का टाइम है वो दिया जाएगा। तो ये मतलब डेट जाती है लगभग पंद्रह फरवरी तक, क्योंकि फिर उसके बाद थोड़ा सा एक्सटेंड भी उसको करेंगे ना, पाँच से सात दिन वो बढ़ाएंगे, फिर पाँच से सात दिन वो रीचेकिंग का टाइम वो दिया जाएगा। तो लगभग पंद्रह फरवरी तक मान सकते हैं कि एकदम जल्दीबाजी करें तो पंद्रह फरवरी तक आपके फॉर्म वो अप्लाई होंगे, है ना। Reet दो हज़ार इक्कीस है ना, उसका विज्ञापन आएगा। अभी विज्ञापन आने के बाद फॉर्म का टाइम आपको दिया जाएगा एक महीने या डेढ़ महीने का, ठीक है। इसके बाद पंद्रह या बीस दिन के अंदर इनका रिजल्ट आएगा, तो फरवरी लास्ट तक मान सकते हैं कि जल्दी के अंदर काम करें तो फरवरी लास्ट तक रिजल्ट है वो आ सकता है इकतीस हज़ार का। फिर ज्वाइनिंग के अंदर लगभग एक महीना या फिर डेढ़ महीना वो लगेगा। लेकिन आप भूल रहे हैं, लेवल फर्स्ट तो अभी सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, है ना। जब तक लेवल फर्स्ट सलटेगी नहीं, है ना, कंप्लीट नहीं होगी, तब तक नई थर्ड ग्रेड आपको नहीं देखने को मिलेगी। अब भले ही Reet के अंदर एक तो कारण ये मैंने बता दिया कि ये कंप्लीट नहीं होगी तब तक नई Reet है वो नहीं होगी, ठीक है।
अगर मान लीजिए ये कारण आपके लेवल फ़र्स्ट के अंदर अभी स्टे वो नहीं है, सुप्रीम कोर्ट से स्टे वो नहीं है, मान लीजिए ये भी कंप्लीट हो जाती है तो कंप्लीट होने में हो सकता है है ना, लगभग फरवरी या मार्च लास्ट या अप्रैल तक ज्वाइनिंग हो जाएगी। मान लीजिए कि अप्रैल तक ये कंप्लीट हो जाती है, लेकिन उसके बाद मई के अंदर आपकी क्या आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा है ना, जल्दीबाजी करें तब क्या आ सकता है, आपका नोटिफिकेशन है वो आ सकता है। फिर एग्जाम के अंदर वही आपको तीन महीने का टाइम वो दिया जाएगा। लेकिन आप ये तो सोचें, है ना, क्योंकि मुख्यमंत्री जी ने ही खुद थोड़े टाइम पहले ये भी बोला था कि हम Reet के अंदर क्या करवाएंगे, दो वैकेंसियाँ, मतलब सॉरी दो वैकेंसियाँ नहीं, दो एग्जाम हो करवाएंगे। एक तो क्या होगी, सिर्फ पात्रता परीक्षा होगी सीटेट की तरह, और दूसरी होगी एक जो थर्ड ग्रेड एग्जाम होगी, ठीक है। तो मान लीजिए दो क्या करवाते हैं, एग्जाम वो करवाते हैं, एक तो क्या होती है आर टेट होती है, है ना, या फिर are Reet मान सकते हैं आप, और दूसरी आपकी जो मेन एग्जाम जिसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं कि आज आपने सोच लिया और हाँ कल ये नियम वो बन जाएगा। उसके लिए आपको पंचायती राज की जो नियमावली है उनमें संशोधन वो करना पड़ेगा। जो संशोधन आपने पहले क्या था, पहले आर टेट या Reet तो होती थी जिसका आपको इसका वेटेज और साथ में एक जो नई थर्ड ग्रेड भर्ती होती थी उन दोनों का वेटेज मिला के आपको मतलब ज्वाइनिंग वो दी जाती थी। तो अब उसमें संशोधन करके तो ये काम किया था कि आपने Reet एग्जाम करवाई और Reet का फिर क्या हुआ, 2016 और 2018 में 70% वेटेज और प्लस के क्या कर दिया, 30% वेटेज वो ग्रेजुएशन का था। इस बार संशोधन करके आपने क्या कर दिया, इसका तो 90% है ना Reet का तो, और प्लस में 10% आपने क्या कर दिया, ग्रेजुएशन का कर दिया। लेकिन इन संशोधनों के अंदर आपने देखा होगा 2000 जो 18 या 19 19 के अंदर जो घोषणा हुई थी उसके अंदर बाद 2020 इन संशोधनों के अंदर ही निकाल दिए थे 6 से 8 महीने, है ना। तो वो 6 से 8 महीने तो इस बार भी तो निकलेंगे, क्योंकि चुनाव 2022 में नहीं है, है ना। काम कौन करवाता है गवर्नमेंट से, दो चुनाव ही तो करवाते हैं, चुनाव 22 में नहीं, चुनाव है राजस्थान में 2023 में। तो ये सब प्रक्रिया आपको 2023 में देखने को मिलेगी। और मान लीजिए पात्रता परीक्षा होती है ना, दो एग्जाम होती हैं जो मुख्यमंत्री जी ने खुद बोला है, तो जो पहली एग्जाम होगी मान लीजिए बाई चांस हो भी जाए तो भी 14 या 15 मई को जो एग्जाम होनी है वो क्या होगी, पात्रता वाली होगी। जो पात्रता आप पहले ही ले चुके हैं, है ना, जो पात्रता आपके पास है, क्योंकि आपके 82 नंबर तो होंगे, 82 से तो ज़्यादा ही हैं, और नहीं है तो वो आ जाएंगे। आप जैसे सेकंड ग्रेड की तैयारी करेंगे, फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी करेंगे, तो आप शायद बिना पढ़े ही 82 से ज़्यादा वो ले आएंगे। तो आपको मेरे हिसाब से, सॉरी, मेरे हिसाब से आपको Reet के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, Reet को आपको छोड़ देना है। अगर एग्ज़ाम हुई मई के अंदर, जैसा कि मैंने बताया जीरो पॉइंट जीरो एक परसेंट चांसेस है कि एग्ज़ाम हो मई के अंदर, लेकिन मान लीजिए एग्ज़ाम होती भी हैं तो एग्ज़ाम होंगे दो, Reet या आर टेट क्या होगी, एक पात्रता परीक्षा होगी जिसमें आपको कम से कम कितने नंबर चाहिए, बयासी नंबर चाहिए, डेढ़ सौ में से नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है, तो आप आराम से ले आएंगे। जो आप सेकंड ग्रेड पढ़ेंगे उसी में से क्वेश्चन आ जाएंगे, है ना। नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, एटी टू नंबर आपके आराम से आ जाएंगे। फिर इसका रिजल्ट आएगा और मैंने एग्ज़ाम तो 2023 से पहले बिल्कुल नहीं होने वाली दोस्तों, बिल्कुल नहीं होने वाली। और ये Reet भी मई के अंदर तो होने के चांसेस बहुत कम है। दूसरा मैं आपको बता दूं, दूसरा आपके ये डाउट आ रहा है, एक चीज़ और हम discussion कर लेते हैं साथ ही साथ, आपके Reet के अंदर तो कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए, मतलब Reet के अंदर किसकी तैयारी करें ये तो आपके मन के अंदर प्रश्न आना ही नहीं चाहिए, इतने बड़े हैं आप। बीस हज़ार की मुख्यमंत्री जी ने कहा कि बीस हज़ार की हम क्या Reet है वो निकालेंगे, दो भागों में डिवाइड होगी, एक तो फ़र्स्ट लेवल, एक सेकंड लेवल। मान लीजिए दोनों में फिफ्टी फिफ्टी पद आते हैं, इसमें भी दस हज़ार आएँगे और second grade sorry second level में भी कितने आते हैं, दस हज़ार आते हैं। फिर सेकंड लेवल में साथ में इन्होंने साफ लिखा है कि विशेष शिक्षकों हेतु भी विशेष प्रावधान किए जाएँगे। मान लीजिए दोनों में से एक हज़ार एक हज़ार पद भी हम छोड़ दें तो ये यहाँ पे ये तो क्या है, एकदम बी एस टी सी के लिए आरक्षित ही है अभी तो, है ना, ये बी एस टी सी वाले ही लगेंगे। तो आप बी एड वाले हैं जिनके तो ये डाउट रहता है कि हम सेकंड ग्रेड करें या फ़र्स्ट ग्रेड करें, तो आपके पास दस हज़ार टोटल वैकेंसी बची, दस में से एक हज़ार आपने विशेष शिक्षकों के लिए छोड़ दी, तो आपके पास वैकेंसी कितनी बची, नौ हज़ार, ठीक है। और नौ हज़ार में फिर आपकी हिंदी के अलग होंगे, आपकी इंग्लिश के अलग होंगे, आपकी एस एस के अलग होंगे, है ना, उसके बाद आपकी साइंस मैथ के अलग होंगे, है ना, और फिर छोटे मोटे सब्जेक्ट जैसे उर्दू है, पंजाबी है ना, इनके लिए अलग होंगे। तो ये देखिए आप कितनी तैयारी करेंगे, है ना, कितनी तैयारी करेंगे, इसमें कितनी कितनी वैकेंसी आती है ना आई, है ना, इसमें आप पंद्रह सौ मान लीजिए, इसमें पंद्रह सौ मान लीजिए ना, लगभग पंद्रह सौ दो हज़ार वैकेंसी आएंगी हर सब्जेक्ट के अंदर। तो आप इसकी क्यों तैयारी करेंगे, इससे ज़्यादा तो आपके सेकंड ग्रेड के अंदर है। सेकंड ग्रेड में ऐसा शायद ही कोई सब्जेक्ट हो जिसमें से लगभग बारह सौ, तेरह सौ, पंद्रह सौ से कम वैकेंसी आई है ना। कोई भी सब्जेक्ट नहीं होगा जो उर्दू, पंजाबी, हिंदी है, इनमें तो ज़रूर पदों कम आएंगे। जो मेन सब्जेक्ट आपके छः होते हैं, इन छः सब्जेक्ट में शायद ही ऐसा कोई सब्जेक्ट हो जिनमें बारह सौ से कम वैकेंसियाँ देखने को मिले। तो आपके लिए गोल्डन चांस है। जैसे जैसे आप ऊपर वाली भर्तियों की तैयारी करते हैं वैसे वैसे कंपटीशन वो कम होता जाता है, और ये सच्चाई है। और आपने जो एक या दो महीने तैयारी कर भी लिया है फ़र्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड से संबंधित, तो आपको उसी को कंटिन्यू रखना चाहिए। चाहे आप फ़र्स्ट ग्रेड की कर रहे हैं तो आपको फ़र्स्ट ग्रेड को कंटिन्यू रखिए, अगर आप सेकंड ग्रेड की कर रहे हैं तो आप सेकंड ग्रेड को वो कंटिन्यू रखिए, ठीक है। तो एक डाउट तो आप ये छोड़ दीजिए। दूसरा, मान लीजिए आपने रीट है वो दी है ना, आपके मन में एक ये भी डाउट रहता है कि यार मैंने रीट दी है, मेरे एक सौ पच्चीस है, क्यों ना मैं उसी रीट को और आगे बढ़ाऊँ, उसी तैयारी को और आगे करूँ। तो दोस्तों कितना पढ़ोगे आप, आपने तीन साल रीट ही तो पढ़ा है, है ना, तीन साल आपने क्या पढ़ा है, रीट ही तो पढ़ा है। अगर आप इसकी जगह तीन साल सेकंड ग्रेड को देते तो मेरे हिसाब से आप पाँच सौ में से चार सौ नंबर ले आते। तो इसके अंदर आप कितना पढ़ेंगे। और अभी आपके मान लीजिए एक सौ बीस नंबर है, एक सौ पच्चीस नंबर है, एक सौ तीस नंबर है, आपका सिलेक्शन होगा तो उसमें हो जाएगा, है ना। मान लीजिए एक सौ तीस है, एक सौ पच्चीस है, एक सौ बीस है, कुछ कोई भी आपका जो स्कोर है उसमें आपका सिलेक्शन होना होगा तो आपका इसी रीट के अंदर हो जाएगा। अगर इस रीट के अंदर नहीं हुआ तो फिर दोस्तों मैं समझाता हूँ कि आगे वाली जो रीट होगी उसमें क्या होगा, है ना। रीट आई थी एक 2016 में आई थी, एक 2018 में आई थी, ठीक है, दो रीट आई थी। तो लेवल फर्स्ट वालों को भी अच्छी तरीके से बताया, लेवल 2016 का पेपर क्या था, इजी था। 2016 की मेरिट थी, शायद उनकी मेरिट क्या थी मेरे ध्यान में नहीं है। और 2018 में वही बंदे, लगभग 60% बंदे हैं 2016 वाले रिपीट हो गए। तो वही कहानी तो अभी दोबारा से दोहराई जाएगी। क्यों, उसी में क्या था, वही कमी वहाँ थी, क्योंकि प्रोबेशन पीरियड भी 2016 वालों का कंप्लीट नहीं हुआ था। और वही कहानी यहाँ पे हो रही है 2021 में जो भी नौकरी लगेगा, जो भी ज्वाइनिंग लेगा, उनका प्रोबेशन पीरियड है वो कंप्लीट नहीं होगा। उससे पहले पहले जो अभी जो नई रीट की घोषणा हो रही है 2022 की, ये कंप्लीट हो जाएगी। तो होम डिस्ट्रिक्ट के चक्कर में वापस से फॉर्म वो अप्लाई होंगे 2022 में, आप रोक नहीं सकते। आप ये कहेंगे कि एक डिप्लोमा एक नौकरी, ये नियम भी अभी बना नहीं है, ठीक है।
नियम है वो बना नहीं है, बन जाए तो बात अलग है, लेकिन फिर भी कहानी वो बहुत ज़्यादा रिपीट अब होगी, ठीक है। तो आपने मेरे हिसाब से मैंने दो या तीन कारण जो अच्छे अच्छे कारण हैं मैंने आपको समझा दिए हैं, जो आपके समझ में आए वो आप करें, आपकी इच्छा है। लेकिन मेरे हिसाब से आपको /2nd grade की तैयारी वो करनी चाहिए, Reet को आप छोड़ दें, क्योंकि Reet के अंदर एग्ज़ाम है वो दो होंगी। तो जो पहली एग्ज़ाम है वो तो आपने पहले से ही पास कर रखी है, और जिसने पास नहीं भी कर रखी है वो /2nd grade की तैयारी करेगा तो उसके Reet के अंदर 82 नंबर तो आ जाएंगे, क्योंकि वही साइकोलॉजी आप पढ़ रहे हैं, है ना। और अगर आप मैथ से एग्जाम दे रहे हैं तो वही 30% आपके मैथ के आने हैं, और अगर आप साइंस से एग्जाम दे रहे हैं /2nd grade तो वही 30% आपके साइंस के आने वाले हैं, और अगर आप एसएस से एग्जाम दे रहे हैं तो वही आपके पास 50 से 60% किसके आने हैं, एसएस के आने हैं, ठीक है। और आप इंग्लिश से दे रहे हैं तो वही 30% आपके इंग्लिश के मिलने हैं, और संस्कृत से दे रहे हैं तो 30% आपको संस्कृत के भी मिलने वाले हैं। तो जो पढ़ रहे हैं उसमें से 30-35% तो कवर हो रहे हैं, बाकी आप आराम से कर लेंगे। साइकोलॉजी आती है 30%, वो आपके हर सब्जेक्ट के, चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, मतलब /2nd grade के अंदर आपके कवर हो ही रहे हैं। तो लगभग कोई भी आप सब्जेक्ट देख लीजिए, कम से कम 60 नंबर का आपका Reet का कवर हो जाएगा। बाकी एकदम नॉर्मल होती है, आपको पता है नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है। तो 60 में से आप अगर यहाँ पे पचास, पचास वो स्कोर कर लेते हैं तो बाकी तुक्के लगेंगे, उसमें भी 30-32 नंबर तो आ ही जाएंगे। तो आपको तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है, है ना। मई के अंदर हो चाहे आप फरवरी के अंदर हो, आपको इस Reet को भूल जाना है, है ना। पहली जो Reet होगी वो क्या होगी, पात्रता परीक्षा होगी। जो दूसरी Reet होगी वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उस टाइम तक शायद /2nd grade और 1st grade दोनों की एग्जाम है वो हो जाएगी, ठीक है। तो आप टेंशन ना लें, जो आप तैयारी शुरू कर चुके हैं उसको आपको आगे कंटिन्यू रखना है। जितना नीचे जाएंगे, नीचे का मतलब है कि जितनी जो कम लेवल की भर्ती है उसकी तैयारी करेंगे, वहाँ पे कंपटीशन आपको उतना ही ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। और जितना आप ऊपर जाएंगे, जैसे मतलब थर्ड ग्रेड से कम कंपटीशन आपको सेकंड में मिलेगा, सेकंड से कम कंपटी-, कंपटीशन है वो आपको /1st grade के अंदर मिलेगा, और ये सच्चाई है दोस्तों, ठीक है। तो आप जो भी लेवल की, जो भी ग्रेड की, जिस भी सब्जेक्ट से तैयारी कर रहे हैं उसको कंटिन्यू रखिए, वहाँ पे आपको फ़ायदा वो मिलने वाला है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। और जिसको /2nd grade math का कोर्स लेना है वो ले सकता है। 2 जनवरी तक आपके लिए 10% स्पेशल छूट है वो रखी गई है। तो ठीक है दोस्तों, सब कुछ मैंने आपको समझा दिया है। आपका कोई डाउट हो वो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, आपको मैं वहाँ पे डेफिनेटली रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और अगर कोई डाउट हो तो आप टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी कमेंट है वो कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं कल नए वीडियो के साथ। इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।